नमस्ते, उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर। आज मैं आप लोगों को बैंक ऑफ इंडिया का नेफ्ट या rtgs या dd फॉर्म आप कैसे भरेंगे उन्हीं के बारे में बताने वाला हूँ। तो देखिए, बैंक ऑफ इंडिया का जो नेफ्ट या rtgs या dd फॉर्म होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है। अब हम आपको बताते हैं कि उसको भरना कैसे है। तो सबसे पहले आप राइट साइड चल, चालू करेंगे तो यहाँ पर आपको डेट भरना है। जिस भी डेट को ये फॉर्म आप भरने जा रहे हैं वो डेट आप लिखेंगे। यहाँ पर आप डेट लिख देंगे। उसके बाद पुनः लेफ्ट में चलेंगे तो यहाँ पर लिखना है ब्रांच, यानी जिस ब्रांच से ये फॉर्म भरने जा रहे हैं वो ब्रांच लिखेंगे। तो फिलहाल मैं निर्मली ब्रांच से ये फॉर्म भरने जा रहा हूँ तो मैं निर्मली ब्रांच का नाम लिख दे रहा हूँ। उसके बाद लिखा हुआ है यहाँ पर कि प्लीज़ इश्यू इफेक्ट टिक, यानी कि आपको टिक लगाना है। आप डीडी बनाना चाहते हैं या पीओ बनाना चाहते हैं या rtgs या नेफ्ट करवाना चाहते हैं। तो मैं नेफ्ट करवाना चाहता हूँ तो नेफ्ट पर टिक कर दूंगा। देखिए, उसके बाद लिखा हुआ है फेवरिंग SB, CD या ओडी या सीसी, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो, आपको जो अकाउंट है, यानी कि आपको किस अकाउंट में पैसे भेजने हैं वो अकाउंट नंबर यहाँ पर डालना होगा। तो फिलहाल मैंने थ्री सेवन डाल दिया, जिसके अकाउंट में पैसे भेजना है वो थ्री सेवन से चालू हुआ और उसका पूरा आपको यहाँ पर लिखना है। फिर रिकन्फर्म है तो रिकन्फर्म यानी जो ऊपर में आप अकाउंट नंबर लिखेंगे उसको पुनः रिकन्फर्म करके आपको नीचे फिर पुनः लिख देना है, यानी कि जिसके अकाउंट में आपको पैसे भेजने हैं वो पूरे सारे बायोडाटा लिखेंगे। उसके बाद नीचे चलेंगे तो पार्टिकुलर्स लिखा हुआ है amount of DD PO RTGS या नेफ्ट, यानी कि कितने पैसे आप भेजने जा रहे हैं वो सारा आप लिखेंगे। तो फिलहाल मैं एक लाख रुपये भेजने जा रहा हूँ तो मैं एक लाख रुपये लिखूँगा, एक लाख रुपये लिखूंगा और पुनः यहाँ पर कर देंगे जीरो जीरो, और जो भी चार्जेज है वो सारा कुछ आपको नहीं पता है तो ऐसे करके पुनः आप एक लाख यहाँ पर लिख देंगे। ठीक है, इतना कर देने के बाद अब नीचे क्या लिखा हुआ है रुपीज, यानी कि यहाँ पर आपको आ, वर्ड में लिखना है तो वन लाख रुपीज लिखेंगे, वन लाख रुपीज ओनली। ठीक है, उसके बाद इतना कर देने के बाद अब पुनः आपको लेफ्ट में चलेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है बेनिफिशियरी, यानी कि जिसके अकाउंट में भेजना है उनका नाम लिखना है। तो मैं फ़िलहाल राकेश कुमार के अकाउंट में पैसे भेजूंगा तो मैं राकेश कुमार का नाम यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। अब उनके ब्रांच का नाम लिखना है तो उनके ब्रांच का नाम है आ, उनके ब्रांच का नाम है आ, मतलब दरभंगा, दरभंगा ब्रांच है उनके ब्रांच का नाम। ठीक है, वो आप पूरा लिखेंगे। उनके बाद सेंटर छोड़ देंगे। बैंक कौन सा बैंक है तो वो उसका जो बैंक है वो एसबीआई है तो वो लिखेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ओनली फॉर rtgs या नेफ्ट, यानी कि अगर आप rtgs या नेफ्ट करते हैं तभी इनको भरेंगे, अदरवाइज इसको आप नहीं भरेंगे। उसके बाद I F S C code इसका लिखना है, यानी कि उनके जो अकाउंट है उनके अकाउंट का आप I F S C code लिखेंगे तो S B I N triple zero triple zero, उसके बाद जो भी आता है वो आप I F S C code यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद लिखा हुआ है पेन फॉर अमाउंट एबव, यानी कि अगर आप उनचास हज़ार नौ सौ निन्यानवे से ज़्यादा पैसा आप डाल भेजना चाहते हैं तब आपको यहाँ पर पैन नंबर मेंशन करना ज़रूरी हो जाता है। यानी कि आपको अपना पैन नंबर देना है, ना कि जो जिसके अकाउंट में आप पैसे भेजेंगे उनका पैन नंबर, आपको अपना पैन नंबर यहाँ पर लिखना ज़रूरी है।
उसके बाद चलेंगे तो एड्रेस मांगा जा रहा है। अगर आप कैश में करना चाहते हैं ट्रांजैक्शन तब आप यहाँ पर एड्रेस देंगे, अदरवाइज इनको छोड़ेंगे। फिर नीचे चलेंगे तो लिखा हुआ है कि इनक्लोज चेक नंबर, यानी कि अगर आप चेक के माध्यम से पैसे भेजना चाहते हैं तो फिर यहाँ पर आपको चेक नंबर लिखना है। यहाँ पर आप चेक नंबर डालेंगे और पुनः नीचे में ही लिखा हुआ है, इसी में आप चेक नंबर डालेंगे। पुनः नीचे लिखा हुआ है प्लीज़ डेबिट my our account, या अगर आप चेक से पैसे नहीं भेज रहे हैं या चेक से आप पैसे नहीं कटवा रहे हैं तो फिर आप अगर अगर आप चाहते हैं कि मैं अपने अकाउंट से पैसे कटवाऊँ, या तो आप तीन देखिए पैसे भेजने के तो तीन माध्यम होंगे, या तो कैश होगा तो कैश अगर होगा तब तो फिर आप इस कॉल्यूम को भरेंगे, अगर चेक से होगा तो फिर आप इस कॉल्यूम को भरेंगे, और अगर आपको अपने अकाउंट से पैसे कटवाने हैं तो फिर इसमें आपको अपना अकाउंट नंबर लिखना है। जो भी अकाउंट नंबर है वो अकाउंट नंबर आप यहाँ पर अपना पूरा लिखेंगे, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है please debit my our account number for the amount, यानी कि मेरे अकाउंट से पैसे काट लिए जाए, तो आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद सिग्नेचर ऑफ द अप्लीकेंट, यानी कि आपको अपना सिग्नेचर कर देना है, ठीक है, यहाँ पर आप अपना सिग्नेचर कर देंगे। उसके बाद अप्लीकेशन नेम, यानी कि आपको अपना पूरा नाम लिखना है, यहाँ पर यहाँ पर आप पूरा नाम लिखेंगे। उसके बाद एड्रेस लिखा हुआ है तो यहाँ पर एड्रेस लिखेंगे, और राइट साइड में चलेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि डिनोमिनेशन नंबर ऑफ पीस, यानी कि अगर आप कैश में पैसे जाना चाहते हैं तो फिर आपको यहाँ लिखना है कि 2000 का नोट आप कितना दे रहे हैं, 500 का नोट कितना दे रहे हैं। तो मैं तो अकाउंट से दे रहा हूँ तो मैंने अकाउंट नंबर यहाँ लिख दिया हूँ। लेकिन अगर आप चाह रहे हैं कि मैं कैश में पैसा दूं तो फिर आपको पूरे नोट का ब्यौरा लिखना है और साथ में कितना मल्टीप्लाई करके कितना होता है वो सारा लिख के उसके बाद यहाँ पर टोटल अमाउंट करके आपको लिख देना है। तो इस तरह से जो ये बैंक फॉर्म होता है, यानी कि ये फॉर्म बैंक आपको रख लेगी, इसको आप ऐसे भरेंगे। पुनः जब आप लेफ्ट साइड में चलेंगे तो पुनः आपको एक फॉर्म फिर भरना पड़ेगा जो कि ये आपके पास रहेगा प्रूफ के तौर पे। उस इसमें भी आपको पुनः वही भरना है, डेट देना है, आपको जो डेट है वो डेट डालेंगे। उसके बाद आप ब्रांच लिखेंगे, अपना ब्रांच लिखेंगे, जिस ब्रांच से आप ये फॉर्म भरने जा रहे हैं वो ब्रांच लिखेंगे। आप नेफ्ट करना चाह रहे हैं तो नेफ्ट पे टिक करेंगे, और अगर नेफ्ट या rtgs करना चाह रहे हैं तो फिर आप पुनः उस ब्रांच का नाम लिखेंगे जिस ब्रांच में आप ये पैसा भेज रहे हैं वो ब्रांच का नाम लिखेंगे। उसके बाद बैंक का नाम लिखेंगे, तो एसबीआई बैंक था, मैंने एसबीआई लिख दिया। उसके बाद आईएफएससी कोड लिखेंगे, जो एफएससी कोड उसके अकाउंट यानी कि सामने वाले जिसमें आप पैसा भेज रहे हैं उसका जो एफएससी कोड होगा वो एफएससी कोड डालेंगे। उसके बाद बेनिफिशियरी है उनका नाम लिखेंगे, जिनके अकाउंट में आप पैसा भेज रहे हैं उनका नाम लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद फिर लिखा हुआ डिटेल्स ऑफ आर्टिकल, यानी कि आप फिर यहाँ पर आप डिजिट में पैसे लिखेंगे, जितने पैसे आपको भेजने हैं वो आप पैसे लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद पैसे लिख के उसके बाद पुनः नीचे आपको 1 लाख कर देना है जितना पैसा आप भेज रहे हैं। और उसके बाद डिटेल्स ऑफ चेक, अगर आप चेक के माध्यम से पैसा भेज रहे हैं तो फिर आपको ब्रांच का नाम लिखना है और चेक नंबर लिखना है, उसके बाद इतना कर देना है। तो इस तरह से अगर आपको आप जिस भी माध्यम से पैसा भेजना चाह रहे हैं, चाहे आप चेक के माध्यम से भेजें या चाहे आप कैश के द्वारा भेजें या चाहे आप अपने अकाउंट से डेबिट करवा के भेजें, तो जिस माध्यम से आप पैसा भेजना चाहेंगे neft या rtgs करेंगे। आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आए हो। अगर ये वीडियो पसंद आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।